तो जिला कलेक्टर के निर्देश के अनुसार नगरपालिका CMO पवन मौर्य ने पत्रकार वार्ता में सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की कार्रवाई के संबंध में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि जिला प्रशासन व्यापारी और सब्जी व्यापारियों से जो ज्यादातर सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग करते हैं, उनकी सलाह पर इसे एक चरणबद्ध तरीके से प्रतिबंध लगाया जाएगा। सिंगल यूज प्लास्टिक पर जो पर्यावरण प्रदूषण के साथ ही शहर की नालियों को चोक होने का एक मुख्य घट वजह है, इसके जगह पर मल्टी यूज प्लास्टिक, इसके साथ ही बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक का उपयोग को प्रोत्साहन दिया जाएगा। इसके साथ ही विकल्प के रूप में समूह की महिलाओं से पेपर और पत्तों के थैले बनवाने की भी तैयारी की जा रही है।
कल कलेक्टर महोदय के निर्देशानुसार नगरीय क्षेत्र के संपूर्ण व्यवसायियों, व्यापारियों, सब्जी विक्रेताओं के एक बड़ी बैठक सीओ सर जिला पंचायत की अध्यक्षता में यहाँ रखी गई थी नगर पालिका कार्यालय में। चूँकि सिंगल यूज प्लास्टिक पूर्णतः प्रतिबंधित किया गया है और इसके संबंध में हम व्यापारियों से सहयोग लेकर उनका उनको मदद करके उनके सहयोग से इसको पूर्णतः प्रतिबंधित करना चाहते हैं, शहर से ख़त्म करना चाहते हैं। इसके संबंध में व्यापारियों की राय जानना चाहते थे, उनके जो सुझाव थे वो लेना चाह रहे थे। उसके बाद जब उसके बाद प्रतिबंधित कार्रवाई हमारे द्वारा की जाएगी यदि सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है व्यापारियों द्वारा, सब्जी विक्रेताओं के द्वारा या अन्य किसी।